नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Aatmnirbhar Online classes में। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे chemistry का practice set फोर्थ। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। The fourth state of matter is known as, जो मैटर का फोर्थ स्टेट होता है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? प्लाज्मा। प्लाज्मा नाम से हम जानते हैं मैटर को फोर्थ स्टेट को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Which of the following is the petroleum wax, मतलब कि इसमें से कौन सा है जो पेट्रोलियम वैक्स है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पैराफिन वैक्स। ठीक है, पैराफिन वैक्स जो होता है वो पेट्रोलियम वैक्स के नाम से भी इसको जानते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which variety of coal contain recognisable traces of the original plant material, तो कौन से वैरायटी कोल को, आ, कोल कंटेन करता है ये सब? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पीट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। What is the purest form of iron, iron का प्योरेस्ट फॉर्म कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका रॉट आयरन। ठीक है, wrought iron is the purest form of iron. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following metal form an amalgam with other metal, कौन सा इसमें से मेटल है जो कि फॉर्म करता है एमलगम दूसरे मेटल से मिलके? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मरकरी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। By product obtained by soap industry is, तो बाई प्रोडक्ट जो ऑब्टेन होता है सोप इंडस्ट्री से वो क्या होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लिसरॉल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Which one of the following is pure water, इसमें से कौन सा प्योर वाटर है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर, आंसर हो जाएगा rain water. Rain water is the pure water. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Which silver salt is used for making film for photography, इसमें से कौन सा सिल्वर सॉल्ट का यूज करके हम लोग फिल्म बनाते हैं फोटोग्राफी के लिए? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिल्वर ब्रोमाइड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Which is which is used for settling muddy water, इसमें से किसका यूज करते हैं हम लोग सेटलिंग के लिए मडी वाटर का? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है आपका कॉमन एलम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which is widely used in the plastic industry for manufacturing bakelite, मतलब इसमें से कौन सा आ, मतलब कि सब्सटेंस का यूज करते हैं हम लोग प्लास्टिक इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ बैकेलाइट में? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फिनॉल, ठीक है, फिनॉल का यूज करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Standard 18 carat gold sold in the market is, जो 18 कैरेट का गोल्ड होता है वो सोल्ड होता है मार्केट में, वो कौन सा होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 18 part gold and 6 part other metal, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। For determination of the age of which among the following is carbon dating method used. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, फॉसिल एंड रॉक, यानी कि 1 एंड 2 अबव, ठीक है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। A substance which readily forms colloidal solution in contact with water is called. तो वैसे सब्सटेंस को क्या कहते हैं बच्चों? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका हाइड्रोफिलिक कोलाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Electron was discovered by, electron को किसने डिस्कवर किया था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका जोसेफ थॉम्सन, ठीक है। जोसेफ थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का डिस्कवर किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When formaldehyde and potassium hydroxide are heated we get, जब हम लोग फॉर्मल्डिहाइड को और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को एक साथ मिला के हीट करेंगे तो क्या मिलेगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा इथाइल फॉर्मेट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। Which of the following acid is manufactured using sawdust. इसमें से कौन सा एसिड जो है वो बनता है जब हम लोग, अ, सॉडस्ट का यूज करते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑक्जेलिक एसिड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When concentrated H two S O four is added to dry K N O three, brown fumes are evolved. These fumes are due to, तो ये फ्यूम्स, फ्यूम्स जो होते हैं वो किसकी वजह से होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये एन ओ टू की वजह से होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। The polymer used in making plastic crockery is, तो कौन सा पॉलीमर का यूज करके हम लोग प्लास्टिक क्रॉसरी बनाते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मेलेमाइन, ठीक है। मेलेमाइन का यूज करके ये हम करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Vulcanization of rubber is carried out by adding, तो वल्कनाइजेशन ऑफ रबर होता है वो कैसे कैरिड आउट होता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाता है सल्फर की वजह से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is used in dating archaeological finding, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फोर्टीन सी सिक्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। गोबर गैस यानी कि जिसको बायोगैस भी कहते हैं, मेनली कंटेन, ये कि क्या करता है, ज़्यादातर क्या चीज़ कंटेन करता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका राइट आंसर हो जाएगा मीथेन एंड ब्यूटेन, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रिपरेशन ऑफ डालडा और वनस्पति घी from vegetable oils utilises the following process. तो इसमें से कौन सा प्रोसेस लगता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसमें हाइड्रोजनेशन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Smoke is form, smoke is form due to, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्मोक किससे फॉर्म होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बच्चों solid dispersed in a gas, ठीक है, जब सॉलिड डिस्पर्स होता है गैस में तब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, which of the following chemical is used in photography. इसमें से कौन सा केमिकल का यूज करते हैं हम लोग फोटोग्राफी में? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिल्वर ब्रोमाइड का यूज होता है फोटोग्राफी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, diamonds and graphites are, diamonds और ग्रेफाइट्स क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? ये एलोट्रॉप्स हैं, ठीक है। चलिए बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको पूरा इसका playlist देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके आप लोग इसे देख सकते हैं। चलिए तब तक के लिए thank you so much for watching this video.